बात चीन की, जहां कोविड 19 का पहला मामला सामने आया था और उसने इस महामारी से निपटने के लिए दुनिया की सबसे सख्त नीतियों में से एक अपनाया था, पर मामले अब भी बढ़ रहे हैं। क्या चीन को जीरो कोविड नीति पर सोचने की जरूरत है? चीन के शंघाई में लॉकडाउन के तीन हफ्ते हो चुके हैं, लेकिन यहाँ कई लोग लॉकडाउन लगाने से नाराज हैं। यहाँ पुलिस और आम लोगों के बीच झड़प हो गई। इस तरह के दृश्य यहाँ आम होते जा रहे हैं। करीब 25 लाख लोग लॉकडाउन की वजह से घरों में बंद हैं। सर से पैर तक पीपीई किट में ढके अधिकारी शहर के पूर्वी जिले में लोगों को उनके घरों से जबरन निकाल रहे हैं ताकि उन्हें अस्थायी क्वारंटीन सेंटर में ले जाया जा सके। ये सब वहां फिर बढ़े कोविड 19 के खिलाफ युद्ध के नाम पर किया जा रहा है। कुछ लोग अपने घर को छोड़कर नहीं जाना चाहते, वो अधिकारियों से दया की गुहार लगा रहे हैं। वहीं कुछ दूरी पर विरोध प्रदर्शन भी जारी है। ये लोग लॉकडाउन के खिलाफ आवाज उठा रहे हैं। जिस देश में बहस करने पर आपको गिरफ्तार किया जा सकता है, वहां ये लोग एक स्थानीय स्कूल को एक और क्वारंटीन सेंटर बनाए जाने से नाराज हैं। दंगा रोधी शील्ड हाथ में लिए पुलिस ने उन्हें सड़क से हटा दिया। ये तो छोटा सा विरोध प्रदर्शन था, लेकिन ये गुस्से और निराशा को दिखाता है। सत्ताधारी कम्युनिस्ट पार्टी को डर है कि कहीं ये गुस्सा बड़ा रूप ना ले ले, जिसे वो बर्दाश्त नहीं करेगी।